हॅलो, माझं नाव आहे काव्य आणि हा माझा प्रोजेक्ट स्टेट कॅपिटल पझल. ज्या ज्या कॅपिटलच्या वायरला मी जोडेल त्या त्या त्याच्या स्टेटचा एल ई डी ग्लो करेल. वेस्ट बंगालची राजधानी किंवा कॅपिटल आहे कोलकाता. केरलाची कॅपिटल आहे तिरुवनंतपुरम. इकडे मी त्या स्टेटच्या एल ई डीच्या निगेटिव्हला पॅरलरनी कनेक्ट केले आणि पॅरलरनी कनेक्ट केले सेलसोबत आणि एल ई डीच्या पॉझिटिव्हला मी इकडून ओपन ठेवले आणि सेलच्या पॉझिटिव्ह मधून मी एक सेपरेट वायर काढली आहे. ज्या ज्या मी ते मी कॅपिटलची वायर स्टेटनुसार त्याच्या स्टेटनुसार एल ई डीच्या पॉझिटिव्हला लावली आहे. आणि जेव्हा मी एका कॅपिटलला लावते तेव्हा तो सर्किट क्लोज होऊन एल ई डीला पा पॉवर मिळून तो ग्लो करायला लागतो. आता आपण सर्किट डायग्राम थ्रू बघूयात एकदा. इकडे मी बॅटरीच्या पॉझिटिव्हला तीन एल ई डीज पॅरलरमध्ये जोडले आहेत आणि निगेटिव्हला ओपन ठेवलेले आहे. आता करंट म्हणजे इलेक्ट्रॉन्स निगेटिव्हपासून पॉझिटिव्हपर्यंत फ्लो करतात, पण इकडे हे कशाला कनेक्टेड नाही आहे म्हणून तर इलेक्ट्रॉन्स इकडे बसलेले राहतात. आणि जेव्हा मी हे असं कनेक्ट करेल तेव्हा निगेटिव्ह निगेटिव्हपासून एल ई डीपर्यंत, एल ई डीपासून पॉझिटिव्हपर्यंत करंट फ्लो होईल आणि एल ई डी चमकायला लागेल. ह्याला क्लोज क्लोज सर्किट म्हणतात. आता असे सर्किट्स कुठे कुठे वापरले जातात? आपल्या घराच्या लाईट्स आणि फॅन्समध्ये. तिकडे पॅरलर कनेक्शनमध्येच असतं, म्हणजे एक लाईट जर उडाला तर तर बाकीचं सगळं चालेल. ह्याच्यासाठी पॅरलरमध्ये यूज करतात.
Thank you.
नमस्ते, मेरा नाम आर्यन साहू है। मैं दसवीं कक्षा में पढ़ने वाला एक विद्यार्थी हूँ। मेरे विद्यालय का नाम विद्या भवन हाई स्कूल है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि पदार्थों की तीन अवस्थाएं कौन सी हैं, उनके कुछ गुण भी देखेंगे और उनके कुछ उदाहरण भी देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं ठोस यानी सॉलिड्स की। सॉलिड्स, ये घड़ी एक सॉलिड का उदाहरण है। सॉलिड्स के गुण इस आधार पर होते हैं कि उसके पार्टिकल्स यानी कण किस प्रकार पैक्ड है। सॉलिड्स के कण बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, यानी वो बहुत पास-पास एक निश्चित स्थान पर होते हैं, इसलिए वह एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाते। सॉलिड्स को दबाया या कंप्रेस नहीं किया जा सकता। सॉलिड्स का एक निश्चित आकार और आयतन यानी वॉल्यूम होता है। सॉलिड्स के अन्य उदाहरण हैं लोहा, स्टील इत्यादि। अब बात करते हैं तरल यानी लिक्विड्स की। पानी लिक्विड का एक उदाहरण है। सॉलिड्स की तरह ही लिक्विड्स के गुण इसी आधार पर होते हैं कि उसके पार्टिकल्स किस प्रकार पैक्ड हैं। लिक्विड्स के पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड होते हैं, पर इतने नहीं जितने सॉलिड्स के होते हैं, इसलिए वह एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। लिक्विड्स को दबाया या कंप्रेस नहीं किया जा सकता। लिक्विड्स का एक निश्चित आकार तो नहीं होता, पर उसका एक निश्चित आयतन यानी वॉल्यूम ज़रूर होता है। लिक्विड्स का अन्य उदाहरण है तेल। आखिर में बात करते हैं गैसेस की। हीलियम गैस का एक उदाहरण है। जो गुब्बारे होते हैं उसमें भी हवा ही भरी जाती है, हवा भी एक गैस ही है। सॉलिड्स और लिक्विड्स की तरह ही गैसेस के गुण इसी आधार पर होते हैं कि उसके पार्टिकल्स किस तरह पैक्ड हैं। गैसेस के पार्टिकल्स बहुत ही दूर दूर होते हैं, इसलिए वह एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मूव कर सकते हैं। गैसेस को हम दबा सकते हैं और उन्हें कंप्रेस भी कर सकते हैं। गैसेस जहाँ भी होते हैं वहाँ की पूरी जगह घेर लेते हैं। गैसेस का ना ही निश्चित आकार होता है ना ही निश्चित आयतन। यह थी पदार्थों की अवस्थाएं। देखने के लिए धन्यवाद।
Hi, I'm Sakshi Dalvi. I am in 10th standard and I am from Bharatiya Vidya Bhavan School. Today we are going to talk about stem cells. As you know, cell is the fundamental unit of life. Many cells together form a tissue. A tissue is a group of cells having common origin, structure and function. Humans in total have 220 types of cells. Stem cells are known as their parent cells. Stem cells are these special cells which give rise to all different kinds of cells in human body. Stem cells also play a very important role in wound healing.
Researchers believe that stem cell based therapies can cure serious illnesses like Alzheimer's and paralysis. So how are these special stem cells formed? A new organism is formed by the union of a male and a female gamete. The first cell in living organism is known as zygote. The zygote divides continuously and after the fourth day of fertilization converts into a ball of eight cells. These cells divide continuously and now two types of cells are formed, outer layered cells and the inner layered cells. On the seventh day, implantation takes place. All the cells in the mass of cells are unspecialized, means they don't have any specific function or structure yet. On day 12, germ layers are formed. Germ layers are basically layers of cells. The outermost layer, also known as ectoderm, forms the neuron cells. The middle layer, also known as mesoderm, forms the blood and the bone cells. The innermost layer forms the liver cells. But stem cells are also present in the body of adult human being. Stem cells are present in the red bone marrow and the adipose tissue of an adult human being. Stem cells are also present in the placenta by which a fetus is joined to its mother. Hence, stem cells are very important and can cure diseases like diabetes, blood cancer, anemia, and also heart attack. Researchers think that with the help of stem cells, we can create a new tissues. And someday we may also make a whole new organ out of stem cells. Stem cells cannot be made easily in laboratories, but we can donate stem cells. We can save a life of our loved one by donating stem cells. In conclusion, stem cells is one of the most important factor of living organism.